हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू थ्री सिष्टी गयान दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानकरी देने वाला हूं की सीबी एसी का दस भी और बार भी किलास के रिजल किस तारिक को डिकलियर होने वाला है उसके सम्मन्द में जानकरी दूँगा और दोस्तों एक महतपूर जानकरी दूँगा की कौन-कौन सी कलास में फ्यल होने पर सीबी एसी छात्रों को दुबारा मोका देने वाला है उस सम्मन्दमे जानकरी आपको एस वीडियो में मिल जाएगी तो वीडियो को अंतक देखें, आपसे एक रोकेश्ट अगर आप मेरी चैनल 360 गयान पर फर्स्ट टाइम बिजट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्काइब जो कर दीजें, बैल आइकोन पर कलिक करना ना भूलें, जिससे आपको मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सकें, तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी क्लास में फैल होने पर चात्रों को दुबारा मोका मिलने वाला है, तो दोस्तों है पर आप देख सकते हैं, आज ही का अपडेट है, CBSC नभी और ग्यारवी में फैल होने पर चात्रों को देगा एक और मोका, तो उस बता है कि नभी और ग्यारवी कक्षाओं के शात्रों को कोरोना संकट के देखते हुए एस साल दी जाएगी कोरोना के कारण चात्र अभिवावक तनापपूरी सिती से गुजार रहे हैं सीबी एस सी ने काई अभी वागा को देखते हुए बोर्ड ने है फैसले लिया है तो दोस्तो मैं किलिया कर देता हूं कि नभी और ग्यारवी के श्टुडेंट जो फैल होगा है परिक्षा में उनको दोस्तों दुबारा हैं पर मोका मिलने बाला है ओनली दोस्तों इस साल ही म और ग्यारवी के दोस्तों अनली शात्रो को मिलने माला है उनको मोका मिल 수डे के दस भी और भी आुवारवी कर और परिक्षाहों की काउपिा선 जाए तो दोस्तों अवाज दिन के वीतर ले मूलांकन कैंद बना गया है जहां से कोपिया शिक्षकों के घर पर पहुचा ही जा रही है तो दोस्तों काफी बड़ी अपडेट है दस वी बार भी के रिजल्ट के अंतिया कर रहे है इस्टुएंट के लिए क्योंकि दोस्तों देखिए जो एचाइडी मंतिरी है रमेश पोक आइक जोल्य से लेकर पंदरह जोल्य के आसपास आपके रहें आर है सभी पेपर ले लिए जाएंगी दस्वी बार भी के उसके बाद दोस्तों आप मानके चलिए कि 15 से 20 दिन का समय लेगेगा उसकी योड ऐस के वद तो आपका अपका'sald शुकर दोस्तों जरू पमान की चलिए कि अपका Confirmator 3 जुलाइगा जियेसे कुछ नहीं घुख नए अप्डेट आठायओ है ,कुछ अच्छ अपडेट आठाया मै अपने छैनल भी युज़िया ऊपका मेरी आज के जानकारी पसंदा यह जानकारी पसंदा यह तो वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दो चैनल पने तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें जैहिंद जैवारत